मैंने सोचा नहीं था कि H&M जैसा ब्रैंड मेरी टीशर्ट कॉपी कर लेगा तो बात ऐसी है कि हब्रू की स्कूली पर इच्छाएं समाथ हो चुकी थी और अब उसकी एक ही तमन्ना थी कि जीते जी शहर का सबसे बड़ा मॉल देख सके तो मैं इसे लेकर निकल गया ये मॉल इतना बड़ा था कि अगर चलते जलते किसी के पैर तूट गए तो वो स्टिफन होकिंग की गारी चला सकता है यहां मैं मॉल में एंटर होने से बस दो कदम ही दूर था कि मेरे स्वागत में स्टेज में खड़े व्यक्ती ने अजीमो शान शेहनशा गाना शुरू कर दिया लोगों मैं अजीब सी भगदर मज गई लेकिन लोगों की भीर मुझे खुली आँक नहीं भाती इसलिए मैं वेल्डिंग वाला चश्मा पहन कर मॉल में ऐसे टहलता हूँ जैसे कोई व्यक्ती सुभा पारक में टहलता है काम्याबी की सीडी चड़ते वक्त मेरा पैर फिसला लेकिन मैंने खुद को समभाला और सीधा H&M में आ लिया यहां मैंने अपनी ही टी-शेट की कॉपी देखी तो मैं हैरान रह गया क्योंकि यह टी-शेट मैंने एक साल पहले ली थी वो भी 500 रुपेगी और इस समय यह H&M में 1499 रुपेगी मिल भी है अब बाकी तुम खुद समझदार हो खैरब मॉल में टहलते टहलते भूख से पेट में छाले पड़ गए थे तो हम आगे कुछ अतरंगी सा खाने यह क्या है केला फ्राय कर दो कर दो अन्त में मैंने हबड़ को इतने जोग सुनाए कि उसने खाते खाते पेशाप छोड़ दिया आप देखते देखते लाइक छोड़ दो